दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस Current Affairs के वीडियो में सबसे पहला प्रश्न बना है कि आईसीसी ने हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम 2020 को अनाउंस कर दिया है। अगर आपको याद हो, पिछले साल 2019 में अ, सचिन तेंदुलकर को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था। तो 2019 का आंसर था सचिन तेंदुलकर। और 2020 में एक बहुत ही शानदार ऑलराउंडर, अपने समय के one of the best player में से शामिल जैक्स कालिस को इस अवार्ड, इस खिताब से सम्मानित किया गया है। उनके साथ साथ में दो और लोगों को इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो एक हो गए जैक्स कालिस प्लस दो और लोगों को दिया गया है, तो कुल मिलाकर तीन लोगों को वर्ष 2020 में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। चूँकि इस समय कोरोना चल रहा है, इस वजह से कोई फिजिकल इवेंट ऑर्गेनाइज नहीं किया गया है, ऑनलाइन वर्चुअल मोड से ही इनको इस किताब से सम्मानित किया गया है। अब इसमें हम लोग जानेंगे कि क्वेश्चन क्या बन सकता है। सचिन तेंदुलकर को पिछले साल मिला था, वो भी मेरे, अ, फेवरेट प्लेयर में से हैं, और जैक्स कालिस भी बहुत ही शानदार प्लेयर हैं जो कि एक ऑलराउंडर हैं। अब इसमें देखो क्वेश्चन क्या बन सकता है वो समझते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम 2020 खिताब किसे प्रदान किया गया है। तो हाल ही में घोषणा करी है आईसीसी के द्वारा, ट्वीट करके उसने इस चीज़ की जानकारी दी है कि इस बार तीन खिलाड़ियों को इसमें शामिल किया गया है। पहले का नाम है जैक्स कालिस, दूसरे का नाम है एक फीमेल क्रिकेटर है जिनका नाम है लीजा स्थालेकर, और तीसरे हैं पाकिस्तान के एक पूर्व प्लेयर जहीर अब्बास। तो जहीर अब्बास, लीजा स्थालेकर और जैक्स कालिस, इन तीनों को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इस वजह से option number D all of the above इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें हम लोग देखो एक चीज़ और समझेंगे कि पहले तो हम तीनों का फोटो देख लेते हैं जिन तीनों को इस आईसीसी के द्वारा शामिल किया गया है। देखो आईसीसी के द्वारा ट्वीट किया गया ये एक फ़ोटो है जिसमें कि तीनों का फ़ोटो एक ट्रॉफी के साथ में हम देख सकते हैं। चूँकि इस इवेंट का जो मोड है वो वर्चुअली इसको आयोजित किया गया है, कोई इसका फिजिकल इवेंट नहीं हुआ है, तो इनके नामों की जो घोषणा है वो ऑनलाइन करी गई है। इसमें जो, अ, देख लेते हैं कि कौन सा खिलाड़ी कौन से देश से बिलोंग करता है। जैसे जैक्स कालिस जो हैं ये साउथ अफ्रीका की टीम से बिलोंग करते हैं, लीजा स्थालेकर ऑस्ट्रेलिया टीम से बिलोंग करती हैं, और जहीर अब्बास पाकिस्तान के पूर्व खिलाड़ी हैं जिनको एशिया का बैटमैन के नाम से भी एक समय बुलाया जाता था। और जैक्स कालिस के बारे में आप सभी जानते हैं कि जिन्होंने वनडे और टेस्ट दोनों क्रिकेट में दस हज़ार से भी ज़्यादा रन बनाए हैं और दो सौ, दो सौ से ज़्यादा विकेट लिए हैं।
अब इस फोटो के माध्यम से आप देख सकते हैं, पहला तो जैक्स कालिस का फोटो लिखा है और ये देखो आईसीसी के द्वारा ऑफिशियल ट्वीट किया है कि जैक्स कालिस ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने बोथ टेस्ट और वनडे दोनों ही मैचों में दस हज़ार से ज़्यादा रन बनाए हैं और 200 से 200 विकेट दोनों टेस्ट में भी और ओडीआई दोनों में लिया है और रिकॉर्ड 23 बार उनको प्लेयर ऑफ the match के अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। यहाँ पर आप जहीर अब्बास का फोटो देख सकते हैं जिसमें देखो लिखा है ICC hall of fame Zaheer Abbas, जो कि पाकिस्तान के पूर्व प्लेयर हैं, जिनको भी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। अब ये जो हॉल ऑफ फेम है इसको शुरू कब किया गया था? हॉल ऑफ फेम को 2 जनवरी 2009 को दुबई में इसको शुरू किया गया था, इस सूची को शुरू किया गया था। और अब तक अगर बात करी जाए तो कुल मिलाकर छः भारतीय प्लेयरों को इस खिताब से शामिल किया गया है। इनमें से पिछले साल सचिन तेंदुलकर को किया गया था, उससे पहले राहुल द्रविड़ को, उससे पहले अनिल कुंबले और सुनील गावस्कर, कपिल देव और बिशन सिंह बेदी को इसमें शामिल किया गया है। इनमें से बिशन सिंह बेदी, कपिल देव, सुनील गावस्कर इन सभी को 2009 में, उसके बाद में 15, 18 और 19वें साल में ये इन क्रिकेटरों को शामिल किया गया है। दोस्तों अगला क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर आप ये चश्मा देख सकते हैं। ये चश्मा वो चश्मा है जो गांधी जी ने पहना था। तो जाहिर सी बात है इस चश्मे की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई। तो अचानक से इस चश्मा न्यूज़ में इस वजह से आया है क्योंकि इस चश्मे को गांधी जी ने अपने किसी खास व्यक्ति को गिफ्ट में दिया था। उस समय उसने पीढ़ी दर पीढ़ी उसके एक परिवार से दूसरे परिवार में जाता रहा। तो हाल ही में एक व्यक्ति ने इसको लिफाफे में पैक करके डाक खाने में, पोस्ट ऑफिस जो होता है, पोस्ट बॉक्स में इसको डाल दिया था। उसने सोचा ये नॉर्मल चश्मा होगा, लेकिन जिस व्यक्ति ने इसको वहाँ से निकाला तो उसको उसने ये उसके चश्मे के मालिक को ये वापस भेजा और उससे बताया कि ये बहुत ही वैल्यूएबल चश्मा है, ये महात्मा गांधी जी का चश्मा है जिसको आपने बिना बिना किसी वैल्यू के इसकी वैल्यू को ना समझकर ऐसे पोस्ट बॉक्स में डाल दिया था। तो अभी इस चश्मे की नीलामी हुई है और कितने रुपए में बिका है उसको लेकर बनेगा क्वेश्चन। तो ब्रिटेन के ब्रिस्टल में राष्ट्रपति राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के चश्मे को नीलामी में अमेरिकी कलेक्टर ने कितने रुपए में इसको खरीदा है? तो अमेरिका का एक कलेक्टर है जिसने इसको दो करोड़ पचपन लाख रुपए में इस चश्मे को खरीदा है। आप समझिए कि गांधी जी का एक चश्मा जिसको दो करोड़ पचपन लाख में खरीद लिया गया, कितनी ज़्यादा इसकी वैल्यू थी।
अब पता नहीं ऐसा इसमें क्या था, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वो चश्मा है जिसके बारे में बात हो रही है और इसको आप देख सकते हैं गांधी जी ने इस तरीके से पहन रखा है। उन्होंने किसी को गिफ्ट में दिया था और पीढ़ी दर पीढ़ी उसकी फैमिली में ये चश्मा बना रहा। बाद में उसने इसकी वैल्यू नहीं समझी और पोस्ट बॉक्स में डाल दिया था। तो इसको हाल ही में दो करोड़ पचपन लाख में इसकी बोली लगा दी गई है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस मंत्रालय ने अगस्त 2020 में हरित पथ नाम से एक मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने अगस्त 2020 में एक हरित पथ नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। ये जो हरित पथ नाम से ऐप है ये करेगा क्या, इसमें आप फोटो देख सकते हैं। इसको हाल ही में नितिन गडकरी जी ने इसको लॉन्च किया है। ये क्या करेगा कि सड़क के किनारे जो पेड़ लगाए जाते हैं, किसी भी हाईवे के बीच में जो पेड़ लगाए जाते हैं, उन पेड़ों के ऊपर निगरानी रखने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया था। सड़क के बीच में, सड़क के किनारे जो हरे भरे पेड़ लगाए जाते हैं, उनकी ग्रोथ को देखने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया है। तो देखो यहाँ पर लिखा भी है कि सड़क के किनारे पेड़ों पर नज़र रखने के लिए एक ऐप गडकरी जी के द्वारा लॉन्च किया गया है, जिसका नाम यहाँ पर देखो क्या है, हरित ऐप। तो हरित पथ, हरित पथ नाम से इस ऐप को लॉन्च किया गया है। अब इस ऐप को सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने एनएचएआई के द्वारा मिलकर, के साथ मिलकर इस ऐप को विकसित किया है। इसमें क्या होगा, वृक्षारोपण की निगरानी रखेगा, साथ ही साथ में इसमें किसी भी जो हाईवे के किनारे जो पेड़ लगे होते हैं उनकी ग्रोथ किस तरीके से हो रही है, समय-समय पर उसकी सेहत पर नज़र रखना, उसकी वृद्धि, खाद और उसकी प्रोग्रेस, उसका पानी, इन सभी चीज़ों पर इसमें नज़र रखी जाएगी और हर तीन महीने में उसके ऊपर एक पौधे की, उस पौधे की प्रोग्रेस का फ़ोटो भी अपलोड किया जा सकेगा। साथ ही साथ में चूँकि इसमें एनएचएआई की बात हुई है तो इसमें रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। ये जो एनएचएआई है इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। ये काम क्या करता है, हमारे देश के अंदर जो हाईवेज़ हैं उनका निर्माण करता है और उनकी सुरक्षा करता है। इसका जो मोटो है वो है not just roads building a nation, ये इसका मोटो है। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके चेयरमैन का नाम है सुखबीर सिंह संधू। सुखबीर सिंह संधू इसके चेयरमैन का नाम है। साथ ही साथ में यहाँ पर एक चीज़ जानेंगे, नितिन गडकरी कौन है, वो इस समय मिनिस्टर हैं, मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज को वही देख रहे हैं।
दोस्तों, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो ये मत सोचिए कि कोई और आकर इस वीडियो को लाइक करेगा। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, विश्वास मानिए आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करो, क्योंकि बहुत मैटर करता है हमारे लिए। हम डेली बेसिस पर इसको चेक करते हैं, हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। तो आप लोग ये मत सोचिए कि चलो कोई ना कोई तो कर देगा, सर को बुरा नहीं लगेगा। आप सभी लोग करेंगे तभी जाकर बात बनेगी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस बैंक ने गिग अपॉर्चुनिटीज़ नाम से एक अभियान की शुरुआत करी है? तो आंसर हो जाएगा Axis bank. Option number A बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में एक्सिस बैंक ने गिग अपॉर्चुनिटीज़ नाम से एक अभियान की शुरुआत करी है। अब इस अभियान में क्या किया जाएगा, इसमें देखो लिखा है गिग अपॉर्चुनिटी, यानी कि देश के अंदर जो अच्छे टैलेंटेड लोग हैं, जिनके अंदर कौशल है, उनसे इस बैंकिंग क्षेत्र का काम लिया जाएगा। और ज़रूरी नहीं कि वो ऑफिस आए, दूर बैठकर भी वो व्यक्ति काम कर सकता है, हालांकि वो टैलेंटेड होना चाहिए। तो चूंकि इसको एक्सिस बैंक ने इसको प्रोग्राम को लॉन्च किया है, तो एक्सिस बैंक के बारे में जान लेते हैं। इस्टेब्लिश हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में। इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। ये चीज़ बहुत पूछी जाती है। इसके चेयरमैन का नाम है राकेश मखीजा और इसके एमडी और सीईओ हैं अमिताभ चौधरी। बहुत अच्छे से याद रखना, इस समय सबसे ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है एक्सिस बैंक, तो इसको अच्छे से रिवीजन कर लेना। इसमें इसके चेयरमैन और एमडी और सीईओ का नाम आपको याद होना चाहिए। अगला प्रश्न बनेगा दोस्तों कि पीएम स्वनिधि योजना को लागू करने में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा है? हाल ही में मोदी जी ने एक योजना शुरू करी थी, पीएम स्वनिधि योजना। इसको लागू करने में मध्य प्रदेश पूरे देश के अंदर पहले स्थान पर रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं आत्मनिर्भर भारत के समय पर जो योजनाएं लॉन्च करी जा रही थी उनमें से एक था पीएम स्वनिधि योजना। अब इस योजना के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो पीएम स्वनिधि का फुल फॉर्म समझिए। पी का मतलब होगा प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर स्कीम, यानी कि जितने भी स्ट्रीट वेंडर होते हैं, सड़क के किनारे लगाने वाले दुकान हो, दुकानदार होते हैं, तो इन सभी को आत्मनिर्भर बनाने के लिए इस योजना की शुरुआत करी गई थी, सो that इनको कोविड नाइन्टीन से उबरने में सरकार कुछ मदद कर सके। तो इसके तहत क्या था कि जो स्ट्रीट वेंडर्स थे उनको दस हज़ार रुपये तक का लोन दिया जा रहा था, सो that वो अपनी जीविका को खुद से शुरू कर पाएँ। अब ये जो पूरा प्रोग्राम है इसको ministry of housing and urban affairs के तहत चलाया जा रहा था, वही ये लोन अमाउंट उनको अपॉइंट कर रही थी। तो एक प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है कि जो सड़क विक्रेता और फेरी वाले हैं उनके लिए पीएम स्वनिधि योजना के तहत सरकार कितने हज़ार रुपए दे रही है, तो दस हज़ार रुपये देने की घोषणा सरकार के द्वारा करी गई थी।
अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश ने बुंदेलखंड जल संकट को हल करने के लिए किस देश के साथ में साझेदारी करी है? तो उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड जो एरिया है वहाँ पर अभी पानी को लेकर बहुत बड़ी दिक्कत कई सालों से चल रही थी। इसको लेकर हाल ही में इजराइल देश के साथ में समझौता किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने इजराइल देश के साथ में बुंदेलखंड क्षेत्र में पानी की समस्या को समाधान के लिए इस योजना की शुरुआत करी है। तो इसमें आप देख सकते हो Israel signs Bundelkhand water project with Uttar Pradesh. ठीक है, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के रिप्रेजेंटेटिव ने यूपी के रिप्रेजेंटेटिव के साथ में इस डील को साइन किया है। दोस्तों अगला प्रश्न है एक पुस्तक को लेकर जिसका नाम है वन अरेंज्ड मर्डर नाम से इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो आंसर हो जाएगा चेतन भगत। इस समय न्यूज़ में इस वजह से चल रहा है क्योंकि एक सुसाइड, सुशांत सिंह जी का सुसाइड इस समय चल रहा है और मर्डर और सुसाइड से रिलेटेड ये जो बुक है इस समय न्यूज़ में चल रही है। तो वन अरेंज्ड मर्डर जो है इस पुस्तक को लिखा है चेतन भगत के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप इसका कवर पेज देख सकते हैं, ये है चेतन भगत और इसमें लिखा है Chetan Bhagat one arranged, arrange marriage होता है, मैरिज को यहाँ पर क्रॉस कर दिया है और नीचे लिखा है मर्डर, यानी कि अरेंज मैरिज थी लेकिन उसमें मर्डर हो गया। तो इस प्रकार से ये कहानी है जो कि चेतन भगत के द्वारा इसको लिखा गया है। इसको सितंबर 2020 में लॉन्च करने की घोषणा करी गई है। अब इसी से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानते हैं, जैसे कि चेतन भगत की कौन-कौन सी पुस्तकें हैं उसके बारे में नज़र डाल लेते हैं। 2004 में इनकी एक पुस्तक लॉन्च हुई थी five point someone, one night at call centre 2005 में, the three mistakes of my life, two states, revolution 2020, half girlfriend, one Indian girl. उसके बाद में है the girl in the room, what young India wants, making India awesome, India positive. ये सभी इनकी पुस्तकें हैं जो कि इनके द्वारा लिखी गई हैं, एग्जाम में अक्सर पूछ ली जाती हैं। इसके बाद में एक और पुस्तक है जो कि इस समय चर्चा का विषय बनी हुई है, my years with Rajiv Gandhi triumph and tragedy. ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन हैं? तो कांग्रेस से बिलोंग करने वाले वजाहत हबीबुल्लाह इस पुस्तक के लेखक हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएंगे कि ये जो पुस्तक है जिसका नाम है my years with Rajiv Gandhi triumph and tragedy, इसको वजाहा वजी वजाहत हबीबुल्ला के द्वारा लिखा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसमें कि वजाहत जी ने राजीव गांधी की लाइफ पर इस पुस्तक को लिखा है।
अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में किस देश ने ब्लैक सी यानी कि काले सागर के तट से दूर एक बड़े नेचुरल गैस रिजर्व, प्राकृतिक गैस रिजर्व की खोज कर ली है? तो आंसर हो जाएगा एक देश है टर्की, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि इस समय टर्की देश ने काले सागर के तट पर नेचुरल गैस का बहुत बड़ा रिजर्व इसको मिल गया है। टर्की देश वैसे भी न्यूज़ में चल रहा था क्योंकि अभी आपको पता होगा आमिर खान अपनी मूवी लाल सिंह चड्ढा को बनाने के लिए टर्की गए हुए थे और वहाँ पर ये टर्की की फर्स्ट वुमेन से मिले थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई थी और न्यूज़ में भी चल रही थी। तो उसी टर्की देश को यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये टर्की के प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने अनाउंस किया है कि तुर्की को मिला अब तक का सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार। अब इससे क्या होगा कि रसिया को थोड़ी सी टेंशन हो सकती है क्योंकि इससे पहले टर्की की जितनी भी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स थी वो रसिया के द्वारा पूरी की जा रही थी और रसिया टर्की के ऊपर दबाव भी बना सकता था। लेकिन इस समय टर्की को इतना बड़ा नेचुरल गैस का रिजर्व मिला है, इससे क्या होगा कि वो दूसरे देशों पर जो उसकी डिपेंडेंसी है वो कम हो जाएगी। दोस्तों एग्ज़ाम में आपसे घुमा फिरा कर ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो नेचुरल गैस है इसकी मात्रा क्या है, कितनी मात्रा में इसको खोजा गया है। तो ये जो खोजी गई गैस की मात्रा है वो है 320 बिलियन क्यूबिक मीटर, ठीक है, ये इसकी मात्रा है। अब दो टर्की ने अनाउंस किया है कि 2023 तक इस गैस को ये लोग इस्तेमाल करना भी शुरू कर देंगे। अब चूँकि तुर्की के बारे में बात हुई है तो इसके बारे में जान लेते हैं। इसकी कैपिटल है अंकारा, करेंसी है तुर्किश लीरा और वहाँ के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है रेचेत तैयब आर्दोअन, ठीक है। ये पूरे वर्ल्ड के मैप पे कहाँ पर स्थित है? ये बहुत ही दुनिया का डिस्टर्बेंस एरिया है, ये तुर्की का हमेशा न्यूज़ में रहता है। यहीं पर पास में है इजराइल। मैं आपको थोड़ा सा क्लोज मैप दिखाता हूँ क्योंकि आपके लिए भी जानना ज़रूरी है। ब्लैक सी में इसको ये मिला है। ये टर्की का पोजीशन देख रहे हैं, अंकारा इसकी कैपिटल आपको दिख रही होगी। ये पीछे इसके ऊपर की तरफ में ये ब्लैक सी दिख रहा है, यहीं पर इसको ये नेचुरल गैस के रिसोर्सेस मिले हैं। बगल में है ईरान, इस तरफ है इराक, इस तरफ है सीरिया, इस तरफ है ग्रीस, ये है साइप्रस, ये है बुल्गारिया, इस्तांबुल, सब कुछ यहाँ पर आप लगा हुआ देख सकते हैं। बहुत ही डिस्टर्ब एरिया है, आए दिन आपस में ये लोग कोई ना कोई फाइट होता रहता है। तो यहाँ पर टर्की को नेचुरल रिसोर्सेस मिलना उनके लिए बहुत बड़ी बात है। इसके बाद में प्रश्न बनेगा कि हाल ही में doctor Keith Christopher Rowley, doctor Keith Christopher Rowley किस देश के प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा option number B, Trinidad and Tobago. दुनिया पर एक देश है त्रिनिदाद एंड टोबैगो, उसी देश के नए प्रधानमंत्री फिर से बनाए गए हैं डॉक्टर कीथ क्रिस्टोफर रोवले को। So option number B will be the right answer. अब यहाँ पर एक नए देश की बात होती है तो उसके बारे में जान लेते हैं, जैसे कि त्रिनिदाद एंड टोबैगो की कैपिटल है पोर्ट ऑफ स्पेन, करेंसी है Trinidad and Tobago dollar. Prime minister का नाम आपने देख लिया, नेशनल स्पोर्ट्स है यहाँ का फुटबॉल।
वर्ल्ड के मैप में अगर हम लोग देखेंगे तो ये देश कहाँ पर है आपको पता होना चाहिए, ये है अपना भारत। और यहाँ पर ये नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में छोटा सा देश है, ये इसी का नाम है त्रिनिदाद एंड टोबैगो। दोस्तों जितना ज़्यादा हो सकता था उतने ज़्यादा एफर्ट से मैंने आज का वीडियो बनाया है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इतनी ही प्यार से आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। ये मत सोचे कोई दूसरा करेगा, आप ही करेंगे तभी होगा। और जल्दी से आज इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे कि हाल ही में अगस्त 2020 में भारत के अगले चुनाव आयुक्त इलेक्शन कमिश्नर कौन बनाए गए हैं। आंसर फटाफट से कौन देगा। Thank you for watching this awesome video.